हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Motorola Edge 40 के बारे में। रिसेंटली अंडर 30,000 जितने भी स्मार्टफोन्स लॉन्च हुए हैं, ये उनमें से सबसे ज्यादा पॉपुलर स्मार्टफोन है। आप में से बहुत सारे लोगों ने इस वीडियो का रिक्वेस्ट मेरे से कमेंट्स में किया था। आज मैं बात करूंगा इस फोन के 40 अमेजिंग features की। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन से फीचर सबसे ज्यादा अच्छे लगे। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों सबसे पहले तो मैं इस फोन के इस खूबसूरत डिस्प्ले के बारे में ही बात करना चाहूंगा। यहां पर आपको एक बहुत ही अच्छा कर्व डिस्प्ले मिलता है और उससे भी अच्छी बात यह है कि इस फोन में आपको 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। सेटिंग्स में डिस्प्ले में अगर आप डिस्प्ले रिफ्रेश रेट में जाते हैं, बाय डिफॉल्ट ये ऑटो के ऊपर सेलेक्टेड है। ऑटो पे फोन 120 से ऊपर नहीं जाता। अगर आपको 144 यूज करना है तो आपको मैनुअली यहां पर 144 सेलेक्ट करना होगा। इस फोन में दोस्तों बाय डिफॉल्ट ये वॉलपेपर आपको लगा मिलता है जो कि सुंदर है, लेकिन इस फोन में इससे भी बेटर वॉलपेपर्स आपको दिए गए हैं। होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके अगर आप वॉलपेपर्स में जाते हैं तो यहाँ पर इस फोन में आपको डायनेमिक मतलब के लाइव वॉलपेपर्स का सपोर्ट मिल जाता है और बहुत सारे लाइव वॉलपेपर्स motorola ने इसके अंदर प्री इंस्टॉल दिए हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे दोस्तों इंटरेक्टिव लाइव वॉलपेपर्स हैं, मतलब कि जब आप टच करते हैं उसके साथ वो लाइव वॉलपेपर्स चेंज होते हैं और कोई भी इनमें से आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। होम स्क्रीन के ऊपर जो ये विजेट आपको दिया गया है क्लॉक का, इसको भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप इसके ऊपर लॉन्ग टैप करके इसके साइज को बढ़ा देंगे इस तरीके से, तो आप इसमें और इंफॉर्मेशन ऐड कर सकते हैं, जैसे कि वेदर का इंफॉर्मेशन अगर आपको ऐड करना है, उसी के साथ AQI और बैटरी परसेंटेज भी यहां पर ही आप ऐड कर सकते हैं। वैसे इस फोन में पिक्सल वाले विजेट्स भी हैं, अगर आपको पिक्सल वाले क्लॉक्स यूज करने हैं तो वो भी आपको यहां पर मिल जाएंगे। Motorola के फोन्स में दोस्तों आपको पता है कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपको नहीं मिलता, लेकिन अगर आप यहाँ पर पर्सनलाइज के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर आपको पीक डिस्प्ले का फीचर मिल जाएगा। अब यहाँ पर ऑप्शंस कम है, ज्यादा आपको कस्टमाइजेशन नहीं मिलता, जो कि मुझे लगता है motorola को ऐड करना चाहिए। लेकिन पीक डिस्प्ले की एक अच्छी चीज ये है कि इंटरेक्टिव है, आप लॉक स्क्रीन से ही डायरेक्टली पीक डिस्प्ले की मदद से कुछ रिप्लाई कर सकते हैं या फिर मार्क एज रेड कर सकते हैं मैसेज को, तो नोटिफिकेशंस को आप यहीं से आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। पर्सनलाइज के अंदर ही यहाँ पर दोस्तों आपको एज लाइट का फीचर भी दिया गया है, जो कि मैंने पहली बार motorola के फोन में देखा है और एक्चुअली सबसे बेस्ट इंप्लीमेंटेशन motorola ने किया है। अगर आप इसको इनेबल करते हैं तो एज लाइटिंग जो है वो बिल्कुल साइड में आपको दिखती है। तो इवन अगर आपने फोन को उल्टा रखा है क्योंकि कर्व डिस्प्ले है तो साइड में वो ब्लिंक करती आपको दिखाई देती है, बहुत ही सुंदर लगती है, आसानी से आपको पता भी चल जाता है। यहाँ से आप कस्टमाइज कर सकते हैं कि किस किस चीज के लिए आपको देखना है या फिर किस कलर का एज लाइटिंग आपको यूज करना है। और क्योंकि यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है तो आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन का ऑप्शन भी मिल जाएगा। तीन ऑप्शंस यहां पर आपको दिए गए हैं, जो भी आपको अच्छा लगे वो यहां पर यूज कर सकते हैं। एक ऑप्शन जो मुझे एंड्रॉइड 13 का बहुत अच्छा लगता है, अगर आप कलर्स के अंदर जाते हैं आप यहां पर थीम्ड आइकन्स को भी एनेबल कर सकते हैं, उसका सपोर्ट भी इस फोन में दिया गया है। अगर आप इसको एनेबल करेंगे तो आपके सारे आइकन्स जो हैं वो इस तरीके की शेप में कन्वर्ट हो जाएंगे।
ये बहुत सुंदर दिखते हैं दोस्तों और आपकी थीम के साथ बहुत अच्छे से जाते हैं। तो अगर आप वॉलपेपर के हिसाब से इनका कलर सेटअप करेंगे तो ये फोन की लुक को बहुत एनहेंस कर देता है। और इसके बिना और भी बहुत सारी कस्टमाइजेशन यहाँ पर है दोस्तों, जैसे कि आप थीम्स क्रिएट कर सकते हैं, उसी के साथ फोन्ट्स कस्टमाइज कर सकते हैं, कौन सा फोन्ट आपको यूज करना है, आइकन शेप्स को आप चेंज कर सकते हैं, इवन डिस्प्ले साइज और फोन्ट साइज को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। इस फोन में दोस्तों motorola ने आपको पहली बार साइड बार का सपोर्ट भी दिया है। अगर आप moto ऐप के अंदर जेस्टर्स के अंदर जाते हैं, यहाँ पर आपको साइड बार का ऑप्शन मिल जाएगा, इसको बस आप एनेबल कर दीजिए और यहाँ पर इस तरीके का साइड बार आपको दिया गया है। इसके अंदर आपको कुछ ऐप्स यहाँ पर दिख जाएंगी। अगर आपको सारी ऐप्स देखनी है तो यहाँ पर आप टैप कर सकते हैं और सारी लिस्ट आप देख सकते हैं। और इसकी एक अच्छी चीज ये है कि यहां से अगर आप कोई भी ऐप को ओपन करते हैं तो वो डायरेक्टली फ्लोटिंग विंडो या फिर फ्री फॉर्म ऐप्स की फॉर्म में ओपन होता है। तो इस फोन में फ्री फॉर्म्स ऐप का सपोर्ट भी आपको दिया गया है। दो तरीके हैं उसको ओपन करने के, या तो आप यहां से साइड बार से ओपन कर लीजिए या फिर अगर आपने कोई भी ऐप ओपन किया है, आप रिसेंट्स में जाते हैं तो इस ऐप के आइकन के ऊपर टैप कीजिए और यहां पर आपको फ्री फॉर्म का ऑप्शन मिल जाता है। इसको आप यहां पर रिसाइज कर सकते हैं या फिर बिल्कुल मिनिमाइज अगर आप करेंगे तो इस तरीके से आइकन यहां पर साइड में पड़ा रहेगा। एक और नया जेस्चर जो मैंने moto ऐप के अंदर देखा वो है क्विक लॉन्च का, उसका भी सपोर्ट अब आपको मिल जाता है। इसको अगर आप एनेबल करते हैं तो बैक के ऊपर दो बार टैप करके आप कोई एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं। Basically double tap on back का फीचर आप यूज कर सकते हैं और यहां से आप चूज कर सकते हैं कि आपको क्या एक्शन परफॉर्म करना है। दोस्तों एक ऐसा फीचर जो मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है वो है अटेंटिव डिस्प्ले का। सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर अगर आप स्क्रीन टाइम आउट के अंदर जाते हैं, यहां पर आप अटेंटिव डिस्प्ले को एनेबल कर सकते हैं। बेसिकली स्क्रीन टाइम आउट बढ़ाने की बजाय अगर आप चाहते हैं कि जब तक आप अपने फोन की तरफ देख रहे हैं तो स्क्रीन बंद ना हो, फोन लॉक ना हो, तो इस अटेंटिव डिस्प्ले का फीचर आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि रीडिंग अगर आप करते हैं फोन के ऊपर तो ये ऑप्शन बहुत यूजफुल है। वैसे यहाँ पर डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर ही एक और बहुत यूजफुल ऑप्शन दिया गया है जो कि है फ्लिकर प्रिवेंशन का। अगेन इस फीचर का इंप्लीमेंटेशन दोस्तों इस फोन में मुझे बेस्ट लगा। जो फ्लिकरिंग है लो ब्राइटनेस के ऊपर जो एमोलेड डिस्प्ले में होती है वो बिल्कुल एकदम 0% पे चली जाती है अगर आप इस फीचर को एनेबल करते हैं। और यहाँ पर ही अगर आप और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे कि आपको रेडी 4 का सपोर्ट भी इस फोन में दिया गया है, जो कि एक ऐसा फीचर है motorola अपने प्रीमियम स्मार्टफोन्स में देता है। तो इस फोन को आप पीसी, टीवी या टैबलेट किसी भी चीज के साथ कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं। आप अपने फोन की कॉल्स, मैसेजेस, गेम्स, कोई भी ऐप अगर आप अपने फोन में यूज करना चाहते हैं डायरेक्टली वो चीज आप किसी दूसरे डिवाइस में से कर पाएंगे। इस फोन में जो डुअल स्पीकर्स दिए गए हैं उसकी क्वालिटी भी मुझे बहुत अच्छी लगी। सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर एक्चुअली आपको डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी दिया गया है, जिसके अंदर आप साउंड को कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पर आप स्मार्ट ऑडियो चूज कर सकते हैं, कोई प्रीसेट चूज कर सकते हैं, या फिर इवन अगर आप कस्टमाइज के अंदर जाएंगे तो बहुत सारा कस्टमाइजेशन आपको मिल जाएगा। आप बेस सेलेक्ट कर पाएंगे कि कैसा रखना है, हर इक्वलाइजर की सेटिंग आप कंट्रोल कर पाएंगे, इवन सराउंड साउंड को भी आप यहां से इनेबल कर पाएंगे। और साउंड से रिलेटेड एक और बहुत ही अच्छा फीचर मैं आपको बताता हूं जो कि है यहां पर स्पेशल साउंड का। आप इस फोन में स्पेशल साउंड भी इनेबल कर सकते हैं। अगर आप हेडफोन्स यूज कर रहे हैं तो आपको ऐसा फील होगा कि जैसे चारों तरफ से आवाज आ रही है। बहुत ही अच्छे तरीके से ये फीचर भी काम करता है। और साउंड की सेटिंग्स में ही आपको मल्टी वॉल्यूम का फीचर भी दे रखा है।
नॉर्मली अगर आप देखते हैं फोन में अगर आप कोई एक ऐप में म्यूजिक प्ले कर रहे हैं उसके बाद कोई दूसरे ऐप में म्यूजिक प्ले करते हैं तो पहली ऐप का म्यूजिक ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। इस फीचर को यूज करके आप दो ऐप्स का म्यूजिक एक साथ प्ले कर सकते हैं या फिर दो से ज्यादा ऐप्स का भी म्यूजिक अगर चल रहा है तो बैकग्राउंड का म्यूजिक बंद नहीं होता है और उनका वॉल्यूम भी यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अलग से आप कंट्रोल कर पाएंगे। Motorola ने मोटो ऐप के अंदर सिक्योरिटी वाले भी बड़े अच्छे features ऐड किए हैं, जैसे कि अब आपको यहाँ पर सिक्योर फोल्डर का ऑप्शन मिल जाता है। इसको बस आप सेटअप कर लीजिए। उसके बाद अगर आप किसी ऐप को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, अपनी कोई फाइल्स प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, वो सब चीजें आप इस सिक्योर फोल्डर की मदद से कर सकते हैं। वैसे ये सिक्योर फोल्डर जो है वो काफी इंटरेस्टिंग तरीके से काम करता है। अगर आप इसके अंदर कोई भी एप्लीकेशन ऐड करेंगे तो वो एक डुअल ऐप की तरह इसमें ऐड हो जाएगी। बेसिकली बाहर की एप्लीकेशन सेपरेट रहेगी, यहाँ पर उसका एक डुप्लीकेट क्रिएट हो जाएगा। जैसे कि व्हाट्सएप अगर मैं यहाँ पर ऐड करता हूँ तो ये एक नया व्हाट्सएप है जिसमें मैं एक नया अकाउंट लॉगिन कर सकता हूँ। तो इस सिक्योर फोल्डर को आप एक तरीके से डुअल एप्स की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये सिक्योरिटी सेटिंग्स के अंदर एक और बहुत अच्छा फीचर आपको पिन पैड स्क्रैम्बल का दिया गया है। बाय डिफॉल्ट अगर आप देखेंगे दोस्तों पिन पैड आपका नॉर्मली रहता है। इस फीचर को अगर आप एनेबल करेंगे और आप लॉक स्क्रीन के ऊपर जाएंगे तो अगर आपने पिन वाला पासवर्ड सेटअप किया है तो आपका पिन पैड पूरा स्क्रैम्बल हो जाता है। तो जब आप पासवर्ड एंटर करेंगे, इवन अगर आपके आसपास कोई खड़ा है तो पता नहीं करवा पाएगा कि आप क्या टाइप कर रहे हैं। और Motorola के फोन्स में दोस्तों आपको पता है कि बहुत अमेजिंग जेस्चर्स तो आपको मिल ही जाते हैं, जैसे कि क्विक कैप्चर का जेस्चर है। अगर आप फोन को दो बार इस तरीके से ट्विस्ट करते हैं तो डायरेक्टली कैमरा ऐप को ओपन कर सकते हैं। इतना ही नहीं, अगर आप दोबारा फोन को दो बार ट्विस्ट करेंगे तो आप फ्रंट एंड रियर कैमरा में भी स्विच कर सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पर फास्ट टॉर्च वाला ऑप्शन भी दिया गया है। अगर आप फोन को दो बार इस तरीके से चोप करेंगे तो आप फ्लैश लाइट को टर्न ऑन या टर्न ऑफ आसानी से कर सकते हैं। थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट का जेस्चर भी आपको मिल जाता है। स्क्रीनशॉट कैप्चर करने के लिए आप बस थ्री फिंगर से इस तरीके से टैप करके रख सकते हैं और बड़ी ही आसानी से एक स्क्रीनशॉट जो है वो यहाँ पर कैप्चर हो जाएगा। और यहाँ पर और भी बहुत सारे मोशन जेस्चर्स हैं दोस्तों, जैसे कि लिफ्ट टू अनलॉक का फीचर आप यूज कर सकते हैं। फ्लिप फॉर DND मतलब कि फ्लिप फोन करेंगे ऑटोमेटिकली DND mode enable हो जाएगा, या फिर पिकअप टू साइलेंस फोन को जब आप उठाएंगे किसी सरफेस से तो कॉल ऑटोमेटिकली साइलेंट हो जाएगी, या फिर स्वाइप टू स्प्लिट जैसे जेस्चर्स भी इस फोन में यूज कर सकते हैं। मोटो ऐप के अंदर ही अगर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको प्ले का भी एक ऑप्शन दिया गया है जिसके अंदर आपको गेम मोड एनेबल करने का ऑप्शन मिल जाता है। कोई भी गेम अगर आप इस फोन के ऊपर प्ले करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर इस तरीके का गेमिंग साइड बार आपको दिया गया है जिसके अंदर गेम से रिलेटेड बहुत सारी सेटिंग्स आपको मिल जाएंगी, या फिर फ्री फॉर्म में आप किसी एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं, जैसे कि व्हाट्सएप पे अगर आपको साथ में चैट भी करना है तो वो भी आप कर पाएंगे। और प्ले के अंदर ही एक और अच्छा ऑप्शन आपको मीडिया कंट्रोल्स का दिया गया है। अगर आप हेडफोन्स की मदद से बहुत ज्यादा म्यूजिक सुनते हैं तो ये ऑप्शन आपके लिए बहुत अच्छा है। इसको बस आप एनेबल कर दीजिए और वॉल्यूम बटन्स की मदद से आप सॉन्ग्स को प्रीवियस या नेक्स्ट में भी चेंज कर सकते हैं। आपको बस वॉल्यूम की को टैप करने की बजाय वॉल्यूम की को होल्ड करके रखना है। इस फोन में दोस्तों आपको नया वाला 100 मोड भी मिल जाता है। सेटिंग्स में जेस्चर्स में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको 100 मोड मिल जाएगा। इसको एनेबल करने के लिए बस आपको स्क्रीन को इस तरीके से नीचे स्वाइप करना है। ये आईफोन के रीचेबिलिटी जैसा फीचर है, पूरी की पूरी स्क्रीन जो है वो नीचे आ जाती है। अगर आपको ऊपर से कुछ यूज करना है तो आसान हो जाता है। उसके बाद आप यहाँ पर टैप करके स्क्रीन को वापस ऊपर भेज सकते हैं। एक और फीचर जो मुझे यहाँ पर अच्छा लगा वो है put the display to sleep का।
अगर आप फोन को लॉक करने के लिए बार बार पावर की का यूज नहीं करना चाहते तो आप इस फीचर को बस एनेबल कर दीजिए। उसके बाद फोन की होम स्क्रीन पे कहीं भी खाली जगह है वहां पर डबल टैप कीजिए और फोन आपका आसानी से लॉक हो जाएगा। एक और इंटरेस्टिंग फीचर जो आपको दिया गया है दोस्तों, वो आपको ऐप ड्रॉअर में मिल जाएगा, जो कि है फैमिली स्पेस का। इस फोन में आप स्पेसेस क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि अगर आपके घर में बच्चे हैं उनको अगर आप फोन देते हैं गेम्स खेलने के लिए तो आप उनके लिए एक अलग से स्पेस क्रिएट कर सकते हैं जिसमें बस आप उन ऐप्स को एनेबल कीजिए, उसके बाद उस स्पेस में आप सिर्फ उन्हीं एप्लीकेशंस को यूज कर पाएंगे। फोन की कोई भी सेटिंग्स वगैरह चेंज नहीं हो पाएंगी जब तक आप उसी स्पेस में हैं। वैसे बता दूं कि इस फोन में आपको स्क्रीन रिकॉर्डर भी इंटरनली मिल जाता है। अगर आप यहाँ पर कंट्रोल सेंटर में देखेंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रीन रिकॉर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। मैक्सिमम इस फोन में आप फुल HD 60 FPS की स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और दोस्तों वैसे तो ये एक 5G smartphone है, 5G की कनेक्टिविटी इस फोन में काफी ज्यादा अच्छी है, लेकिन अगर आप 4G इस फोन में यूज कर रहे हैं तो 4G की स्पीड भी इस फोन में आपको काफी अच्छी मिल जाएगी, क्योंकि इस फोन में आपको 4G plus carrier aggregation का सपोर्ट मिल जाता है, वो भी अप टू 3 CA का मिलता है और काफी ज्यादा स्टेबल है। और दोस्तों बाय डिफॉल्ट अगर आप देखेंगे इस फोन में स्टेटस पार्ट में आपको बैटरी परसेंटेज शो नहीं होता, उसको भी आप एनेबल कर सकते हैं। सेटिंग्स में बैटरी के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहां से आप बैटरी परसेंटेज को एनेबल कीजिए और यहां पर शो होना शुरू हो जाएगा। चलिए दोस्तों कैमरा के भी कुछ इंटरेस्टिंग features आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि इस फोन में नॉर्मल कैमरा के साथ साथ आपको एक अल्ट्रा वाइड कैमरा भी दिया गया है और एक मैक्रो कैमरा भी दिया गया है, जो कि आप यहां से यूज कर सकते हैं। और ये दोनों ही कैमरास आप यहां पर वीडियो मोड में भी यूज कर सकते हैं। और दोस्तों क्योंकि यहां पर ये जो प्राइमरी कैमरा है वो 50 मेगापिक्सल का है, तो मोर के अंदर यहां पर आपको एक अल्ट्रा रेजोल्यूशन का मोड दिया गया है, जो कि हाई रेजोल्यूशन मोड है। एक्चुअल 50 मेगापिक्सल फोटोज कैप्चर करने के लिए आप इस मोड का यूज कर सकते हैं। इस फोन में दोस्तों motorola ने आपको पोर्ट्रेट वीडियोस का ऑप्शन भी दिया है। अगर आप वीडियोस के अंदर जाएंगे और इस वाले आइकन को टैप करेंगे तो आपका पोर्ट्रेट वीडियोस का फीचर एनेबल हो जाएगा और यहां से आप कंट्रोल कर पाएंगे कि बैकग्राउंड में कितना ज्यादा ब्लर आपको ऐड करना है। उसी के साथ यहां पर अगर आप देखेंगे तो स्लो मोशन वीडियोस का सपोर्ट भी है। मैक्सिमम आप 240 FPS HD के ऊपर शूट कर सकते हैं और फुल HD में आप 120 FPS में शूट कर पाएंगे। मोड के अंदर अगर आप चल जाएंगे तो बहुत सारे मोड्स भी हैं जिसके डुअल कैप्चर का ऑप्शन आपको मिल जाता है। अगर आपको फ्रंट कैमरा रियर कैमरा दोनों को एक साथ कैप्चर करना है तो वो आप डुअल कैप्चर की मदद से कर सकते हैं और वो आप फोटोज और वीडियोस दोनों के लिए ही कर सकते हैं। उसी के साथ स्पोर्ट कलर का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर आप अपनी पूरी फोटो में सिर्फ एक ही कलर को रखना चाहते हैं, बाकी पूरी फोटो को ब्लैक एंड व्हाइट करना चाहते हैं, वो चीज भी आप इसकी मदद से कर सकते हैं। और अगेन ये फीचर भी आप फोटोज और वीडियोस दोनों में यूज कर सकते हैं। उसी के साथ प्रो मोड का सपोर्ट भी आपको मिल जाता है दोस्तों। यहाँ पर इवन आप कैमरा चूज कर सकते हैं कि रियर में प्राइमरी यूज करना है या अल्ट्रा वाइड यूज करना है या फिर मैक्रो यूज करना है, और इवन फ्रंट कैमरा में भी प्रो मोड आप यूज कर सकते हैं। और दोस्तों एक फीचर जो मुझे हमेशा से ही बहुत अच्छा लगता है motorola के फोन्स का, सेटिंग्स में अगर आप AI settings के अंदर जाते हैं तो आपको काफी सारे डिफरेंट तरीके के फोटो कैप्चर करने के ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि आप स्माइल करके कैप्चर कर सकते हैं या फिर आप जेस्चर से मतलब कि पाम दिखा के फोटो कैप्चर कर सकते हैं। तो ये सब ऑप्शंस भी आप यहां से इस फोन में यूज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में यही था। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं अगर आप ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।